दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको छह ऐसे जूस के बारे में बताऊंगा जो आपके अल्सरेटिव कोलाइटिस को ठीक करने के लिए औषधि का काम करते हैं, क्योंकि इनमें एंटीबैक्टीरियल, एंटी इंफ्लेमेटरी तत्व होते हैं। ये सिर्फ हमारे पाचन को ही ठीक नहीं करते हैं, उसी के साथ हमारी आंतों की सूजन को भी कम करते हैं और इसलिए अल्सरेटिव कोलाइटिस में ये छह जूस बहुत बहुत बेनिफिशियल है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ इन जूस के बेनिफिट ही नहीं बताऊंगा, उसी के साथ उनके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, हाँ वो जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। कब लेना चाहिए, कितना लेना चाहिए, किसे नहीं लेना चाहिए, ये भी जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको जो छह जूस बताऊंगा उनमें से कुछ जूस मैं रेगुलर लेता था और कुछ मैं जब मुझे वो उपलब्ध होते थे तब मैं लेता था। दोस्तों, मेरे अल्सरेटिव कोलाइटिस को मैंने कैसे ठीक किया, इसके अलग अलग पहलुओं पर मैं वीडियो बनाते जा रहा हूं। उन वीडियो की प्लेलिस्ट की लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगी या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आ, मेरा एक एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। जब मुझे अल्सरेटिव कोलाइटिस हुआ था तब क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, कौन सा जूस पीना चाहिए, कौन सा नहीं पीना चाहिए, कौन सा फल खाना चाहिए, कौन सा नहीं खाना चाहिए, इसको लेकर मैं बहुत कंफ्यूज था। क्योंकि गूगल पर जब आप सर्च करते हो किसी पर्टिकुलर सब्जी के बारे में या फिर जूस के बारे में, फ्रूट्स के बारे में, तो एक जगह पर लिखा होता है ये अल्सरेटिव कोलाइटिस के लिए बिल्कुल सही है, और दूसरी जगह पर अगर आप सर्च करते हो तो आपको मिलता है अरे नहीं, ये अल्सरेटिव कोलाइटिस में आपको नहीं खाना है। उसी तरह से अगला अलग अलग डॉक्टर से अगर आप मिलते हो, आयुर्वेदिक के डॉक्टर से, तो आपको ये भी अनुभव आया होगा कि एक डॉक्टर कहते हैं कि ये चीज़ आप खा सकते हो और वहीं पर दूसरे डॉक्टर कहते हैं ये चीज़ आप नहीं खा सकते हो। तो ऐसा डॉक्टर क्यों कहते हैं, ये आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा और ऐसा क्यों होता है और इस कंफ्यूजन से पूरी तरह से मैं कैसे बाहर आया, इस वीडियो के अंत में यह बात भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों, ताकि आपके पूरे कंफ्यूजन, पूरे डाउट्स आपके क्लियर हो सके। सबसे पहला जूस मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, और वो है ऐश गॉर्ड जूस। सबसे पहले जो तीन जूस मैं बताऊंगा वो मैं रेगुलर लेता था, उनमें से पहला जूस है ash gourd juice. Ash gourd juice हमारे पेट के लिए अमृत का काम करता है दोस्तों, पेट की सारी समस्याओं को दूर करने के लिए। सबसे ज्यादा अगर मुझे किसी जूस ने बेनिफिट दिया है तो वो ऐश गॉर्ड जूस ने, और इसलिए उसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो भी बनाया है, उसकी लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगी। आपको डिटेल में जानना है इस जूस के बारे में तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। मैं शॉर्ट में बता दूं, ये जो ऐश गार्ड का जूस है ना दोस्तों, ये जूस हमारे डाइजेशन प्रोसेस को तो अच्छा करता ही है, उसी तरह से हमारे आंतों में जो कीटाणु होते हैं हानिकारक, उन्हें ये खत्म करता है और हमारी उत्सर्जन प्रणाली को बहुत अच्छा करता है, क्योंकि अल्सरेटिव कोलाइटिस में हमारी उत्सर्जन प्रणाली जो है दोस्तों पूरी तरह से डिस्टर्ब हो चुकी होती है। यह जूस किसे नहीं लेना चाहिए, जिसे सर्दी खांसी की प्रॉब्लम है उसे यह जूस नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसकी तासीर बहुत ठंडी होती है और इसलिए आप डॉक्टर की सलाह जरूर लीजिएगा। कितना ले सकते हैं इससे? आधे ग्लास से लेकर एक ग्लास तक। मैं एक ग्लास डेली पीता था, घर पर बनाकर पीता था, सुबह खाली पेट। और ये पीने के बाद दो ढाई घंटा आपको कुछ नहीं खाना है, क्योंकि ये आपके अंदर पूरी तरह से साफ सफाई का काम करता है और इसलिए सुबह खाली पेट पीने से आपको बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। इस जूस को मैं कंटिन्यूअसली 10-12 दिन तक लेता था और उसके बाद अगले 10-12 दिन तक मैं अनार का जूस लेता था। अनार का जूस का सबसे सबसे बड़ा बेनिफिट ये है दोस्तों, ये हमारी आंतों की सूजन को कम करता है। ये इसलिए बहुत फायदेमंद है अनार का जूस। ये दस्त की समस्या को कम करता है और उसी तरह से अनार के जूस को ब्लड प्यूरिफायर कहा जाता है, मतलब हमारे खून की शुद्धि ये करता है और इसलिए अनार का जूस जो है दोस्तों बहुत बहुत फायदेमंद होता है। हाँ, लेकिन इसको लेकर एक समस्या मुझे हुई थी, जब मुझे पता चला कि ये इतना बेनिफिशियल है तो क्यों ना फिर ज़्यादा पीते हैं। तो मैं एक जगह पे मैंने जूस लिया, एक ग्लास पिया और फिर से और दूसरा ग्लास लिया, वो भी पी लिया। तो मुझे लगा ज़्यादा पियेंगे तो जल्दी ठीक हो जाएंगे, ये एक क्या कहते हैं मेंटालिटी होती है हमारी। लेकिन उस दिन दो ग्लास जूस पीने से आ, मुझे बहुत अनकंफर्टेबल फील होने लग गया, एसिडिटी की समस्या मेरी बढ़ गई। जब मैंने मेरे डॉक्टर से पूछा तो उन्होंने कहा कि ज़्यादा नहीं पीना है, आधा ग्लास या एक ग्लास सफिशिएंट होता है। अगर आपको आदत नहीं है तो शुरू में आप आधा ग्लास ही लीजिए। तो पहली बात तो इसे ज़्यादा नहीं पीना है। दूसरी बात, अगर आपको एलर्जी की समस्या है, एसिडिटी की समस्या है तो डॉक्टर की सलाह से ही इसे पीना है। और जिन्हें लो बीपी है उन्हें तो कभी भी इस जूस को नहीं पीना चाहिए, अदरवाइज आपकी समस्या बढ़ सकती है। तीसरा जूस है दोस्तों और वह है बेल ज्यूस। पेट से संबंधित काफी आयुर्वेदिक मेडिसिन में आपने देखा होगा दोस्तों, जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं उसमें बेल इस फ्रूट का चूर्ण जरूर होता है। इससे सबसे पहले तो दोस्तों कब्ज की समस्या आपकी दूर होती है, क्योंकि अल्सरेटिव कोलाइटिस में आ, काफी लोगों को कब्ज की समस्या बहुत सताती है। एक तो बहुत लूज मोशन होता है, एक तो फिर कब्ज की समस्या आ जाती है। दूसरा ये एसिडिटी को खत्म करता है, एसिडिटी के लिए बहुत रामबाण औषधि है और उसी तरह से ब्लोटिंग की समस्या को ये खत्म करता है। जब मेरे उत्तर भारत यानी कि आगरा साइड में प्रोग्राम थे दोस्तों, वहां पे मैंने देखा हर चौराहे पर बेल का जूस, जैसे अलग अलग जगहों पे नींबू पानी बेचा जाता है उसी तरह से बेल का जूस बेचा जाता है। मैं हर रोज बेल का जूस पीता था। वो लोग आइस बहुत डालते हैं, एक तो मैं बहुत कम आइस डालता था या फिर आइस नहीं डालता था, क्योंकि वो आइस किस पानी का बना रहे हैं हमें पता नहीं होता है। इसलिए विदाउट आइस अगर आप पी सको तो बहुत अच्छा है, या फिर कम आइस का आप पीना, या फिर वहां से पार्सल लाना और घर पे रूम टेम्परेचर पे आप उसे पी सकते हो। आप कहोगे क्या हम उसे फ्रिज में रख सकते हैं क्या? देखिए दोस्तों, अल्सरेटिव कोलाइटिस में कोई भी चीज खाने वाली हो या पीने वाली हो फ्रिज की नहीं होनी चाहिए। फ्रिज का ना तो पानी पिएगा और ना ही कोई चीज उसमें रखकर बाद में आप खाइएगा, ये हमारे पेट के लिए बहुत हानिकारक होता है। एक्चुअली बेल का जूस साल भर नहीं मिलता है। जब मुझे फ्रेश जूस अवेलेबल नहीं होता था उस वक्त मैं बाजार से बोतल बंद जूस खरीदता था, लेकिन सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल जो होता है दोस्तों वो फ्रेश जूस ही होता है। अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की। दोस्तों बेल का जूस जो है वो गर्भवती माताओं ने नहीं लेना चाहिए या फिर जो डायबिटीज़ के पेशेंट है उन्हें नहीं लेना चाहिए। और उसी तरह से ज़्यादा मात्रा में अगर आप इसे पीते हो तो आपको पेट दर्द की समस्या फील हो सकती है और इसलिए आधा ग्लास से एक ग्लास तक सफिशिएंट होता है दोस्तों। तो ये जो तीन जूस थे इन्हें मैं हर 10-12 दिन के बाद कंटिन्यू पीता था। मतलब 10-12 दिन तक पहला जो जूस है ऐश गॉर्ड जूस में पीता था, उसके बाद उसके अगले 10-12 दिन तक मैं anar juice पीता था और उसके बाद उसके अगले 10-12 दिन तक मैं बेल का जूस पीता था। तो ये तीन जूस मैं रेगुलर पीता था दोस्तों। अब बात करते हैं चौथे जूस की जो है wheat grass juice. Wheat grass juice जो है दोस्तों ये इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी तत्व होते हैं और एंटीऑक्सीडेंट तत्व होते हैं और इसलिए ये हमारे पेट के लिए, पेट के लिए क्या पूरे ओवरऑल बॉडी के लिए बहुत बहुत बेनिफिशियल माना जाता है। एक स्टडी में ये पता चला था कि wheat grass juice अगर हर रोज आप आधा कप पीते हो एक महीने तक तो अल्सरेटिव कोलाइटिस के जो सिम्टम्स है वो थर्टी परसेंट से कम हो जाते हैं। सच बताओ तो शुरू में जब मुझे अल्सरेटिव कोलाइटिस था, जब मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही थी, तब मुझे इसके बारे में ज़्यादा कुछ जानकारी नहीं थी, ज़्यादा कुछ पता नहीं था। और जब मुझे अल्सरेटिव कोलाइटिस लगभग मेरा ठीक होने लग गया तब मुझे पता चला और तब से लेकर आज तक जब भी मुझे ये मिलता है, अवेलेबल होता है, ये ज़्यादातर हमारे पुणे में कहाँ मिलता है या बड़े-बड़े शहरों में भी आपने देखा होगा जहाँ पे गार्डन होता है वहाँ पे लोग वॉकिंग करने के लिए आते हैं सुबह सुबह, तो वहाँ पे बाहर लोग इसे बेचने के लिए बैठते हैं। उससे बेटर है अगर आप घर पर इसे बना सके तो बहुत अच्छा है। गांव तरफ तो कहीं पर भी आप इसे बो सकते हो आपके घर के आसपास, लेकिन सिटी में घर पर ये बोना बहुत मुश्किल होता है, इसलिए बाहर से ही आप इसे पी सकते हो। बड़ा मुश्किल है घर पर इसे बनाना, अगर पॉसिबल हो तो आप घर पे बनाकर जरूर पिएगा इसे। अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की। गर्भवती माताओं ने इसे नहीं पीना चाहिए और किसी ने भी ज़्यादा मात्रा में इसे नहीं पीना चाहिए। एक आधे से एक कप सफिशिएंट होता है। अगर आप ज़्यादा पीते हो तो आपको उल्टी की समस्या हो सकती है। अब नेक्स्ट जूस की बात करते हैं दोस्तों, और वह है bottle gourd juice. Bottle gourd juice जो है, जब मुझे ऐश गॉर्ड जूस अवेलेबल नहीं होता था उस वक्त मैं bottle gourd juice पीता था। bottle gourd ये भी गॉर्ड फैमिली से ही आता है और लगभग इसके बेनिफिट जो है वो ऐश गॉर्ड जूस के जैसे ही है। आ, लेकिन आ, सबसे ज़्यादा अगर मैं प्रीफर करता था तो वो ऐश गॉर्ड जूस था। bottle gourd juice बनाते वक्त एक बात का जरूर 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 आपको ध्यान रखना है, जब आप bottle gourd juice बना रहे हो उस वक्त बनाने से पहले उसका एक छोटा टुकड़ा टेस्ट करके देखिएगा। अगर वो कड़वा लगता है तो उससे बिल्कुल भी जूस के लिए इस्तेमाल नहीं करना है, अदरवाइज बहुत सारी समस्याएं आपको आ सकती है। मुझे तो कोई समस्या नहीं आई इसे पीने से, मैंने काफ़ी बार इसे पिया है। हाँ, जस्ट मैं टेस्ट करता था ये कड़वा है या नहीं है, अगर कड़वा है तो उसे आपको नहीं बनाना है, नहीं पीना है। अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की। इसे किसे नहीं पीना है?
जिसे सर्दी खांसी की समस्या है उसे इसे नहीं पीना चाहिए और एलर्जी की अगर समस्या है तो इसे नहीं पीना चाहिए। एक आधा ग्लास से लेकर एक ग्लास तक सफिशिएंट होता है bottle gourd का जूस। अब नेक्स्ट जूस की बात करते हैं दोस्तों, neem juice. नीम फाउंडेशन के अनुसार ये अल्सरेटिव कोलाइटिस के लिए बहुत बहुत कारगर साबित हुआ है नीम का जूस। ये बहुत अच्छा होता है दोस्तों पेट के लिए, क्योंकि इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी तत्व होते हैं। उसी तरह से ये जख्मों को हील करता है और पेट की सारी समस्याओं के लिए सदियों से लोग नीम का जूस पीते आ रहे हैं। इससे स्ट्रेस लेवल भी कम होता है। अल्सरेटिव कोलाइटिस में स्ट्रेस लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है लोगों का, तो नीम का जूस आपके लिए बहुत फायदेमंद होता है दोस्तों। और वैसे तो ये बहुत कड़वा होता है, लेकिन हमारे अल्सरेटिव कोलाइटिस को ठीक करने के लिए ये औषधि का काम करता है। इसे मैं रेगुलर तो नहीं पीता था, लेकिन जब भी मुझे नीम के पत्ते मिलते थे मैं उनको घर पे लाकर मिक्सर में पीस कर उसका जूस बनाकर पीता था। वैसे तो इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी इसे ज़्यादा मात्रा में नहीं पीना चाहिए। 20 से 40 ग्राम, नीम फाउंडेशन के अनुसार 20 से 40 ग्राम अगर आप इसे पीते हो तो ये आपके पेट के लिए बहुत अच्छा साबित होता है। दोस्तों अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की कि हमें कैसे पता चले कि हमारे लिए क्या सही है और क्या गलत है, क्या खाना चाहिए, क्या पीना चाहिए। दोस्तों सबसे पहली बात तो कुछ ऐसी चीज़ें होती है, कुछ ऐसे फूड होते हैं जो अनडाइजेस्टेबल होते हैं, वो ठीक से डाइजेस्ट नहीं होते हैं, उनको तो खाना ही नहीं है, सभी ने नहीं खाना चाहिए उनको। जैसे बेकरी प्रोडक्ट्स है, मैदे के प्रोडक्ट्स है, फ्राइड प्रोडक्ट्स है, फ्राइड आइटम है, या फिर स्पाइसी फूड है बहुत ज़्यादा, या मिल्क प्रोडक्ट है, हर हर की दाल है, स्मोकिंग है, अल्कोहल है, इन सारी चीज़ों को हमेशा के लिए आपको अवॉइड ही करना है। लेकिन आपको पता है उसके बावजूद भी जो रेगुलर सब्जियां हमारे घर में बनती है, वेज सब्जियां हमारे घर में बनती है, उनमें से भी कुछ को लेकर हमें प्रॉब्लम महसूस होती है। तो ऐसे वक्त क्या करें? और हर एक की तासीर अलग अलग होती है। और डॉक्टर के पास भी जब आप जाते हो तो कोई डॉक्टर आपको कहता है ये चीज़ आपको नहीं खानी है, दूसरे डॉक्टर कहते हैं वो चीज़ आपको खानी है। एक तो वो जो दवाई दे रहे हैं उसके अनुसार वो आपको बता रहे हैं, या फिर आपके तासीर के अनुसार वो बता रहे हैं। उसी तरह से गूगल पे जब आप अलग अलग एक ही सब्जी के बारे में या एक ही फ्रूट्स के बारे में, जूस के बारे में अलग अलग अगर आप वहां पे पॉइंट ऑफ यूज देखते हैं तो वो एक ही बात है दोस्तों कि ये एक को सूट होता है, एक को सूट नहीं होता है। तो आपको क्या करना है, देखो अल्सरेटिव कोलाइटिस में तो मैंने ये अनुभव किया है, अगर मेरे पेट के लिए जो सूट नहीं होता है मुझे और वो चीज़ मैंने खा ली तो तुरंत पता चल जाता है, तकलीफें तुरंत बढ़ जाती है शाम तक के। अगर ऐसा हुआ तो मैं चेक करता था कि सुबह मैंने ऐसी कौन सी सब्जी खा ली, कौन सा जूस पिया या कौन सा फ्रूट खाया जिसकी वजह से मेरी ये तकलीफें बढ़ गई है, या फिर कल शाम को मैंने ऐसा क्या खाया जिससे मुझे ये तकलीफें बढ़ गई है, तो तुरंत उस चीज़ को मैं अवॉइड कर देता था, ब्लैक लिस्ट में उसे डाल देता था। उसी तरह से आप एक जर्नल मेंटेन कर सकते हो। अगर कोई भी ऐसी चीज़ खाने से या पीने से आपको तकलीफ होने लगती है तो उस चीज़ को अपने जर्नल में लिख लेना कि ये चीज़ मेरे लिए सही नहीं है, हो सकता है दूसरे के लिए सही है लेकिन मेरे लिए, मेरे तासीर के अनुसार ये सही नहीं है।
और उसी तरह से अगर आप बहुत भरपेट खा लेते हो तो उससे भी तकलीफ होती है। इसके पहले भी मैंने वीडियो बनाया है कि भोजन को अच्छे से पचाने के लिए कौन से सात नियम मैं फॉलो करता था, अगर हम सही तरीके से नहीं खा रहे हैं तो। तो दोस्तों ऐसी बातों को ज़रूर अवॉइड करना जो आपके पेट के लिए सही नहीं है, आपके तासीर के अनुसार सही नहीं है। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि आपकी सेहत बहुत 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 अच्छी रहे। मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में एक बहुत ही पावरफुल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, शुक्रिया।